Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं काव्या और ये है ब्यूटीफुल सा हाइबिस्कस। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि सिंगोनियम के प्लांट को हम किस तरह रिपोर्ट कर सकते हैं, यानी Indoor plants को हम किस तरह रिपोर्ट कर सकते हैं, किस तरह की सॉइल, किस तरह की फर्टिलाइज़र और केयर हमें उसकी करनी है जिससे वो बहुत अच्छी ग्रोथ करे और ब्यूटी दे हमारे गार्डन को। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो, ये है फ्रेंड्स मेरा pink syngonium जिसे मैंने रिसेंटली परचेज़ किया था, आपके साथ शेयर भी किया था इसका वीडियो। तो कुछ दिनों के लिए मैंने इसे ऐसे ही रख दिया ताकि मेरे गार्डन के एनवायरनमेंट में ये सेट हो सके। तो आप अगर मेरे वीडियोस रेगुलर देखते हो तो आपको पता होगा कि मेरे गार्डन में मैंने आर्टिफिशियल ग्रास डलवाया है। तो आर्टिफिशियल ग्रास को मैं हर सुबह जो है हल्का वॉश करती हूँ जिससे इसमें मॉइस्चर प्रेजेंट होता है। तो आप देख सकते हो ये एक syngonium plant का नोड एरिया इसके कांटेक्ट में आ चुका था आर्टिफिशियल ग्रास के, और देखिए ये बिल्कुल भी निकल नहीं रहा है, यानी इसके रूट्स ग्रो हो चुके हैं। तो ये एक फ़ायदा है फ्रेंड्स मेरे लिए। रेनी सीज़न में मुझे कई प्लांट्स में इस तरह के जो है फ़ायदा मुझे मिल जाता है। जितने भी प्लांट्स होते हैं जो कांटेक्ट में आ जाता है ग्रास से, उसमें अच्छे से रूट्स ग्रो हो जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इस प्लांट को रिपोर्ट कर लेते हैं। सो, सिंगोनियम एक फोलिएज वाला प्लांट है, यानी इसे ग्रो करते हैं इसके फोलिएज के लिए, यानी इसके पत्तों के लिए ही इसे ग्रो किया जाता है। और आज मैं इस पॉट में इसे ग्रो करने वाली हूँ। तो सिंगोनियम के लिए आप किसी भी पॉट को यूज़ कर सकते हो। आप इसे हैंगिंग बास्केट में भी ग्रो कर सकते हो, बहुत ही ब्यूटीफुल लुक आता है हैंगिंग बास्केट में भी। तो जो सिंगोनियम के लिए सॉइल हमें प्रिपेयर करनी है वो किस तरह की सॉइल हमें देनी है, तो सिंगोनियम का जो सॉइल है वो बहुत ही सिंपल है फ्रेंड्स। हमें किसी भी तरह के ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आप इसमें आपको लेना है सॉइल, आप लीजिए 50% सॉइल, जो गार्डन सॉइल होता है 50% आपको लेना है, और आप इसमें ऐड कीजिए 20% सैंड, ताकि हमारा जो सॉइल है वो वेल ड्रेन बन सके। और इसमें हमें ऐड करना है वर्मी कंपोस्ट। वर्मी कंपोस्ट एक बहुत अच्छा सोर्स होता है नाइट्रोजन का, जिससे हमारे जितने भी फोलिएज प्लांट को नाइट्रोजन मिलता रहता है और ये बहुत अच्छी ग्रोथ करते रहते हैं। तो आपको बस इसमें वर्मी कंपोस्ट ऐड करना है। आप चाहो तो नीम खली भी ऐड कर सकते हो, बट सिर्फ सिंपल गार्डन सॉइल और अगर आप वर्मी कंपोस्ट में भी इसे लगाते हो तो ये बहुत अच्छी ग्रोथ करता है। तो मैंने इस सॉइल को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे ऐड कर लेते हैं पॉट में। तो जब भी आप पॉट सिलेक्ट करते हो तो इसमें अच्छे खासे ड्रेनेज होल होना काफ़ी ज़रूरी है। तो आप अच्छे से ड्रेनेज ड्रेनेज होल कर लीजिएगा पॉट में। सो, इन सारे ड्रेनेज होल्स को मैंने कवर कर लिया है एक क्लॉथ से। तो आप चाहो तो टूटे हुए क्ले पॉट के टुकड़े डाल सकते हो या पत्थर भी डाल सकते हो। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे सॉइल। तो हमें हाफ पॉट सॉइल से कवर कर लेना है, मैंने कवर कर लिया है। अब हम इसमें लगाएंगे प्लांट। तो जब भी आप प्लांट रिपॉट करते हो तो थोड़ा सा सॉइल को मॉइस्ट कर लीजिएगा ताकि हमारा प्लांट रिपॉटिंग शॉक में न जाए, क्योंकि अगर प्लांट की जो रूट बॉल है वो ड्राई होगा और आप एकदम से उसे रिपॉट करोगे तब भी हमारा प्लांट शॉक में जा सकता है। तो आप हल्का जो है इसमें मॉइस्चर ज़रूर होना चाहिए रूट बॉल में। और आप देखिए कितने अच्छी तरह से इसके जो है रूट्स ग्रो हो चुके हैं। तो मैं हल्का हल्का जो है नीचे से सॉइल निकाल दूँगी ताकि ये रूट्स जो है अच्छे से क्लीन अप हो जाए, यानी सीधे सीधे हो जाए। तो बस हमें इतनी ही सॉइल निकालनी है नीचे की और अब हम इसमें लगा देंगे। ज़्यादा रूट बॉल को हमें डिस्टर्ब नहीं करना है। और अब हम इसमें ऐड कर लेंगे सॉइल ताकि हमारा रूट बॉल कवर हो सके। तो मैंने भर लिया है फ्रेंड्स सॉइल। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो पानी आप अच्छे से दे दीजिएगा। जब भी आप रिपोर्ट करते हो तो आपको पूरे <clears throat> जो है पॉट में अच्छे से पानी देना है जब तक ड्रेनेज होल से पानी निकल ना जाए। और इसे आपको रखना है किसी शेडी लोकेशन में और कुछ दिन बाद आप इसे मॉर्निंग की सनलाइट दे सकते हो। आप इसे मनी प्लांट की तरह ग्रो कर सकते हो, यानी कोई मॉस्टिक के सहारे इसे आप चढ़ा सकते हो, या तो आप इसकी कटिंग्स लेकर आप किसी हैंगिंग बास्केट में या किसी और पार्ट पॉट में लगाकर इसे प्रपोगेट भी कर सकते हो। देखिए हर नोड एरिया पे इसके रूट्स होते हैं तो ये बहुत इजीली प्रपोगेट हो जाता है और आप इसे पानी में भी बहुत इजीली प्रपोगेट कर सकते हो। तो कुछ ही दिनों में ये प्लांट बहुत ही जल्दी बुशी हो जाएगा। बस इसे आपको मॉर्निंग की सनलाइट या ब्राइट लाइट में रखना है। सो ये था फ्रेंड्स आज का वीडियो Indoor plants या सिंगोनियम को आप किस तरह रिपोर्ट कर सकते हैं। तो जितने भी आपके फोलिएज वाले प्लांट्स हो बस आप इस तरह उन्हें रिपोर्ट कीजिए और आपका प्लांट बहुत अच्छी ग्रोथ करेगा। तो वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स मुझे ज़रूर बताइएगा। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए, हेल्दी रहिए and thanks a lot for watching my videos friends.